सो welcome back guys, नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका इंडिया के number one education platform Unacademy पर। और आप देख रहे हैं मध्य प्रदेश के किसी भी एग्जाम के लिए या फिर कोई भी एग्जाम हो जहां पर ज्योग्राफी पूछी जाती है। सो, पहले तो ये बताइए दोस्तों, आवाज़ क्लियर है कि नहीं? यस और नो, जल्दी फटाफट फटाफट। और आज एक नया सेटअप है, उस नया सेटअप में और भी आनंद आने जा रहे हैं। सो, बिल्कुल सबका बहुत बहुत स्वागत है। अगर आवाज़ क्लियर है तो वाई लगा दीजिए फास्ट। जी हाँ, अगर आवाज़ क्लियर है तो वाई लगा दीजिए भैया फटाफट फटाफट जल्दी। जो लोग आ चुके हैं जय हिंद लगाओ। एग्जैक्टली, ओके डन, आवाज़ क्लियर है, मैंने भी चेक कर लिया है। और अगर आपको कोई दिक्कत आए कभी तो मुझे आप बता सकते हैं, ठीक है ना। सो चलिए, कुछ कमेंट्स होंगे तो मैं आपसे रूबरू बात करता रहूँगा। और प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए, लोगों तक पहुंचा दीजिए ताकि वो लोग भी जुड़ सके जिनको नोटिफिकेशन नहीं मिला है। और हमने इसके पहले यूरोप पढ़ा था। यूरोप पढ़ने के बाद हम गए थे यूरोप पे सब कुछ पढ़ा हमने। उसके बाद हम गए थे कहाँ? ऑस्ट्रेलिया में। और ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया के हमने पर्वत देख लिए हैं, जिसको ओशनिया महाद्वीप भी कहा जाता है, ओशनिया महाद्वीप कहा जाता है। जी हाँ, तो यहाँ पर ओशनिया महाद्वीप कहा जाता है। तो इसके आज हम नदियाँ पढ़ने जा रहे हैं। तो जो बच्चे नदियाँ पढ़ने के लिए कल तैयार थे, तो आज हम पढ़ेंगे यहाँ पर नदियाँ, ठीक है। आज हम एक थोड़ा सा फैक्ट जो है वो बरमूडा ट्रायंगल के ऊपर भी करेंगे। जी हाँ, बरमूडा ट्रायंगल के ऊपर भी कुछ फैक्ट पढ़ने वाले हैं जो एक पिछले क्लास में रह गया था, तो उसको हम कंप्लीट करेंगे, चिंता ना करें आप लोग, ठीक है। एशिया की सबसे सुरक्षित बैंक 2020 का डीबीएस, क्या बात कर रहे हो आज तो मतलब Current Affairs पे काकरोच जी की नज़र है। बहुत बढ़िया, शानदार सीमेंट के रंग। तो चलो ये बहुत जल्दी मैं कुछ नया चालू करूंगा, लेकिन उसके पहले दोस्तों हमारी टीम से मिल लीजिए। हमारी टीम आपको एक से बढ़कर एक कंटेंट लेकर आती है। Let's crack MP exam के माध्यम से आप अपनी तैयारियां सुनिश्चित कर सकते हैं। इसमें हमारी पूरी टीम सहयोग करती है। और मेरा टाइम टेबल आप नोट कर लीजिए। शाम को सात बजे सामान्य ज्ञान और आठ बजे साढ़े आठ बजे सुबह भूगोल, तो ये हम पढ़ रहे हैं अभी करंट में। मेरा नाम है Dinesh Thakur, director and founder of Deepti Singh academy Indore. चौदह साल से अधिक का अनुभव पढ़ाने का हो गया है। आप चाहें तो मैं हट जाता हूं तो ध्यान, मेरी प्रोफाइल आपको दिख जाएगी। जी हाँ, मेरी प्रोफाइल आपको दिख जाएगी। चौदह साल से अधिक अनुभव पढ़ाने का, दो बार मेंस लिख चुका हूं यहाँ पर। और आपका जी हाँ साढ़े आठ लाख से ऊपर बच्चे ऑनलाइन में पढ़ा चुका हूँ, ठीक है। सो ये प्रोफाइल हो गई। अब चलिए आगे बढ़ते हैं और अपन तैयारी अपना कार्यक्रम चालू करते हैं। भैया हमारी दो क्लासेस हैं free of cost, special class के नाम से साढ़े आठ बजे और नौ बजे, ये दो क्लासेस स्पेशल क्लास हैं। और दस बजे मेरी एक क्लास है, जी हाँ मेंस की क्लास है जो फ्री ऑफ कॉस्ट नहीं है, ये पेड क्लास है। और बाकी क्लासेस मेरी दो फ्री ऑफ कॉस्ट है। साढ़े नौ बजे जीएस पेपर वन करवाता हूँ। अगर आपको मेरे पुराने वीडियोस देखना हो तो आप MPGK by dinesh thakur search कर सकते हैं। साथ ही साथ दोस्तों आप अनअकैडमी पर क्यों, बच्चे पूछते हैं अनअकैडमी क्यों ज्वाइन करें, तो समझना बात को कि यहाँ पर यूट्यूब पर आपको गारंटी नहीं है सिलेबस कंप्लीट होने की, अनअकैडमी पर है। यहाँ पर नोट्स नहीं मिलते, यहाँ पर मिलते हैं। यहाँ पर आपको अनलिमिटेड एक्सेस नहीं है, वहाँ पर अनलिमिटेड एक्सेस है। यहाँ अनलिमिटेड कंटेंट का पीडीएफ का एक्सेस है, यहाँ पर पीडीएफ फॉर्मेट नहीं मिलता है, यहाँ पर नोट्स पीडीएफ में मिलते हैं। यहाँ पर आपकी रैंक पता नहीं चलती, यहाँ पर रैंक पता चलती है। और भी बहुत सारे ऐसे बेनिफिट हैं, जैसे कि वहाँ पर आपको पर्सनल गाइडेंस नहीं दिया जाता, यहाँ पर वहाँ पर्सनल गाइडेंस दिया जाता है। तो अनअकैडमी की लर्निंग ऐप इंस्टॉल कीजिए, डाउट क्लियरिंग सेशन वहाँ चालू होते हैं। इंस्टॉल करने के बाद M P P S C and vyapam, ध्यान से देखना, गलती मत कर देना, बहुत ही अच्छा एक आ, मतलब पीएससी मत कर, एमपीएससी मत कर लेना, ये वाला करना एमपीपीएससी एंड vyapam. इसमें आपको सब्सक्रिप्शन लेने के पहले अगर आप फ्री लेक्चर भी देखना चाहते हैं तो मुझे सर्च करके dinesh thakur नाम सर्च करके फॉलो कर सकते हैं। लेकिन यदि सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो एक कोड लगेगा, उस कोड को बता देता हूं मैं, यहाँ पर लिखा है नीचे, जब भी आप पेमेंट करने जाएंगे D T L I V E. अब देखिए भैया, मेंस की अगर बात करें तो मेंस में आंसर राइटिंग सारे फॉर्मेट की, ठीक है, तीन पाँच ग्यारह सभी की हम यहाँ पर आंसर राइटिंग आपको सिखाएंगे। और मेरा जो चौदह साल का अनुभव है वो मैं आपको बताऊंगा। ऑलरेडी मैंने कई बार कॉपीज़ चेक कर रखी हैं मेंस की, तो मेंस कैसी आंसर राइटिंग करते हैं, किसमें नंबर कटते हैं, ये सारी बातें मिलेंगी। एक साल तक का सब्सक्रिप्शन मात्र सात हज़ार नौ सौ बीस रुपये में मिलेगा। हालांकि ये बारह हज़ार रुपये दिखा रहा दो साल का, ये भी नहीं लगाना आपको, ग्यारह हज़ार पाँच सौ में दो साल का मिल जाएगा। सो आप पेमेंट करते समय D T live code apply करेंगे और पेमेंट करेंगे, बस इतना चीज़ का ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। वर्चस्व नाम की पत्रिका आपको प्राप्त होगी, पचास से ज़्यादा फैकल्टी आपको पढ़ाएगी, पूरी हमारी टीम लगी रहती है। हर दस पंद्रह दिन के अंदर आपके पंद्रह पंद्रह बीस बीस आपके लेक्चर वो नए batch course चालू हो जाते हैं, ठीक है। तो चलिए भैया स्टार्ट कर दें, जो बच्चे आ चुके हैं। आज हम बहुत ही बेहतरीन तरीके से पढ़ने जा रहे हैं, एक नया लुक है, अगर आपको परफेक्ट पसंद आए तो बिल्कुल एक बार वाई लगा दीजिए अगर आपको अच्छा लग रहा हो आज का लुक हमारा। तो सुप्रभात, नमस्कार मुन्ना भैया, कैसे हैं आप लोग? जय हिंद। मोनिका पाटीदार जी भी हैं, मोनिका जी हैं, ललिता जी भी आ गई हैं, बहुत बढ़िया शानदार सीमेंट के रंग। तो चलो, हमने ये जो आपको दिखाई दे रहा है, जी हाँ, वाई लगाना है, बाय नहीं लगाना है, वाई लगाना था, वाई, ठीक है Dikshit ji. Sir paid class में एक ईयर पूरी कंप्लीट प्रिपरेशन हो जाएगी। देखिए अगर आप जीरो से शुरुआत कर रहे हैं, शून्य से शुरुआत कर रहे हैं, तो एक साल में प्रिपरेशन नहीं होती है, कोई कितना भी बोल दे, मैं गारंटी देता हूं एक साल में प्रिपरेशन जीरो से नहीं होती है। हाँ, अगर आपने एक आध बार प्री दे चुके हैं और आप तैयारी कर चुके हैं तो फिर वन ईयर में आपकी प्रिपरेशन हो जाएगी, क्योंकि पूरे सब्जेक्ट बहुत ही डीप में पढ़ने पड़ते हैं, इतना आसान नहीं है जितना लोग बता देते हैं कि चलो भैया छः महीने में कर लो। कुछ लोग तो कुछ भी दावा कर देते हैं, बट मैं प्रैक्टिकल इंसान हूँ, मैं अब तक जो एक्सपीरियंस लिया हूँ, दो साल कम से कम आपको लगते हैं कंप्लीट प्रिपरेशन करने में, ठीक है ना।
चलिए ऑस्ट्रेलिया की बात करें तो ये सबसे बड़ा, और ये न्यूजीलैंड की बात करें तो यहाँ पर भी हमने कुछ कल माउंटेन देख लिए थे। और ये है न्यू पपुआ गिनी, जिसकी हमने पपुआ न्यू गिनी जिसकी हम बात कर रहे थे, हमारे बच्चे बोल रहे थे ये क्या चीज़ है। मैं नाव में बैठा हुआ हूँ और आपको पढ़ा रहा हूँ, चिंता ना करें, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब पहली नदी की बात करें हम, पहली नदी की बात करें हम, देखो बेटा जो भी पढ़ा रहा हूं मैं, ये एक एक चीज आपके काम आएगी, ठीक है ना, एक एक चीज आपके काम आएगी, चिंता ना करें। चलिए पहला पॉइंट, मुर्रे नदी, देखिए नोट कीजिएगा, मुर्रे नदी ऑस्ट्रेलिया की सबसे लंबी नदी है। कौन सी? मुर्रे नदी। पहला पॉइंट तो आपको आएगा, पहला पॉइंट आपको आएगा मुर्रे नदी। नमस्कार लबरवाई जी, नमस्कार आर आर के जी, नमस्कार, स्वागत है। सबसे लंबी नदी नोट करते जाना, बिना पेन कॉपी मत बैठा मेरी क्लास में प्लीज। ग्रेट डिवाइन रेंज से निकलती है, तो ग्रेट डिवाइन रेंज कल हमने आपको बताई थी, यहाँ पर एक पर्वतमाला है ग्रेट डिवाइन रेंज, जी हाँ, जो कि काफ़ी लंबी है, ठीक है। और विक्टोरिया और न्यू साउथ वेल्स की सीमा बनाते हुए, चलो देखो मैप दिखाता हूं पहले तो आपको, मैप देखिए, ये न्यू साउथ वेल्स है और ये विक्टोरिया है। अगर राज्य की सीमा भी ये बनाती है, ये रही देखो, ये ये निकल यहां से रही है मुर्रे नदी, ग्रेट डिवाइन रेंज से निकल रही है और जाके ये देखिए यहां जाके साउथ ऑस्ट्रेलिया में भी जाती है ये, और वहां जाके ये समाप्त होती है। दक्षिण महासागर में ये गिरती है। कहाँ गिरती है? दक्षिण महासागर में ये गिरती है। तो एक गड़बड़ हो गई, मैप आपका हमेशा इस तरफ ही आएगा। चलिए इससे कम से कम ये याद रहेगा कि आपको मैं कम से कम यहाँ दिखाई दूंगा। तो अब आपको ये रही, ठीक है, अब परफेक्ट है। सॉरी क्षमा चाहूँगा, मैप नहीं दिखाई दे रहा था इसलिए मुझे अपनी पोजीशन चेंज करनी पड़ी। अब ठीक है, अब क्लियर है मित्रों, अब क्लियर है, ओके। सो ये निकल रही है यहाँ से न्यू साउथ वेल्स, विक्टोरिया और न्यू साउथ वेल्स की सीमा बनाती हुई निकलती है ग्रेट डिवाइन से। कहाँ से निकलती है? ग्रेट डिवाइन रेंज पर्वतमाला से निकलती है और दक्षिणी महासागर में ये जाके समाप्त हो जाती है। तो ये मुर्रे नदी सबसे बड़ी नदी है। अब इसका एक फैक्ट नोट कर लीजिए, इस नदी की लंबाई 2508 किलोमीटर है, ठीक है। कहीं कहीं इसकी लंबाई 2595 बताई गई है, लेकिन 2508 पर हम लॉक करेंगे, ठीक है। कहीं कहीं पर बुक्स में ये इतनी बताई गई है। MPPSC में कंटिन्यूस पेपर होते हैं सर यादव जी।
डार्लिंग नदी की हमने बात की थी कुछ दिनों पहले, डार्लिंग एक समुद्र की बात की थी, डार्लिंग एक नदी भी है। डार्लिंग नदी ऑस्ट्रेलिया की तीसरी लंबी नदी है। उत्तरी न्यू साउथ वेल्स में ये निकलकर लगभग लगभग इसकी लंबाई जो है 1472 किलोमीटर है। और एक खास बात यह है कि डार्लिंग नदी जो है मुर्रे नदी की सहायक नदी है, ठीक है। और यह वेंटवर्थ में मुर्रे नदी में न्यू साउथ वेल्स के पास भी ये बिल्कुल ये बाउंड्री है, यहाँ पर जाके मिल जाती है। तो ये क्या निकल रही है, देखो ये मुर्रे नदी निकल रही है, ये आपकी डार्लिंग नदी निकल रही है, और देखो ये जा रही है यहाँ से, ये गई और यहाँ पर ये परफेक्ट, ये परफेक्ट है। तो ये यहाँ पर ये इसकी मुर्रे नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है, इनमें से ये भी ध्यान रखिएगा, मुर्रे नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी है ये, ठीक है। बहुत बढ़िया, शानदार सीमेंट के रंग। डार्लिंग नदी 1472 किलोमीटर इसकी लंबाई है। ये मंडी, ब्रुक, वेल्सिनिया, अब देखो यार ये बहुत सारे शहरों को कवर करती है, हालांकि ये आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन हाँ ये बहुत ही महत्वपूर्ण शहरों को कवर करती है, ये आप समझ सकते हैं। आजो जी क्या बात है, डार्लिंग नदी से टेंशन क्या है यार, डार्लिंग अच्छा ही नाम होता है, वो तो लोग क्या है कि अब बदनाम करते हैं, बाकी डार्लिंग तो अच्छी नाम होता है। किसी अपने प्रिय मित्र या मित्रनी को हम क्या बोलते हैं, डार्लिंग बोलते हैं। M P P M P P S C mains G S one के क्वेश्चन देखिए, जो जीएस जो मेंस के सब्जेक्ट्स हैं वो डिवाइडेड हैं, जैसे कि दो, आप पहले तो एक एक सब्जेक्ट होता था, लेकिन अब दो दो तीन तीन सब्जेक्ट मिक्स कर दिए गए हैं, ध्यान रखिएगा। तो सबके अलग अलग नाम हैं, ठीक है, अध्याय वाइज भी कई जगह पर सिंगल सिंगल अध्याय भी हैं, तो आप उनके लिए हम पूरा एक सिलेबस बना रखा है मैंने, तो आप पूरा देख लीजिए ना, उसमें क्या दिक्कत है। अब सारे सारे क्वेश्चन अपन बीच बीच में डिस्टर्ब करेंगे तो बच्चे पढ़ नहीं पाएंगे। मैं आपको पूरा कंप्लीट बता बना बना चुका हूँ, और चाहूँ तो एक बार और बना दूंगा, चिंता ना करें, ठीक है ना। कैसे आएंगे कहाँ से आएंगे पूरा पूरा कंप्लीट बना दूंगा। अब लाच नाल नदी, डार्लिंग जैसे अपन ने कहा, जी हाँ, जैसे हाँ डार्लिंग मर्रे नदी का सबसे गहनतम बिंदु आयर झील है। क्या बात है मुन्ना भैया, आज तो आप छा रहे हो धीरे धीरे। हाँ, लाचनान नदी, देखो जैसे हमने डार्लिंग नदी पढ़ी तो कोई लांछन लगाते हैं ना, लांछन लांछन लगाते हैं, तो लाचनान नदी एक रुक रुक कर चलने वाली नदी है जो दक्षिण टेप्स, सेंट्रल वेस्ट और ऑस्ट्रेलिया की न्यू साउथ वेल्स के एरविन क्षेत्र में स्थित है। तो ओ, ये यार ये बड़ी समस्या होती है इसके साथ।
अब इसको बहुत ही आसान तरीके से, जी हाँ, आप देख सकते हैं, याद रख सकते हैं। देखो ये डार्लिंग नदी है और डार्लिंग प्यार मोहब्बत में लोग क्या करते हैं, मर जाते हैं, तो मर्रे नदी में जब जाके मिल जाती है। तो डार्लिंग मरने से पहले उस पर लांछन लगा था, तो बीच में एक लांछन नदी भी आ जाती है, ठीक है ना। हालांकि ये मुर्रे डार्लिंग बेसन के भीतर ये कैचमेंट का एक हिस्सा है एक प्रकार से, ठीक है ना। तो यहाँ पर मर्रे नदी की लांचनन नदी जो है ये मरुबिंज नदी में जाके मिलती है। कहाँ मिलती है? मरुबिंज नदी में जाके मिलती है। ये मर्रे नदी की लांचन नदी मर्रे नदी की नदी नदी नहीं नहीं है, ठीक है ना, उसकी सहायक नदी नहीं है, ये है मरुबिंज की। एक मिनट इसको कंप्लीट कर लें, अब सही है, अब क्लियर आ रहा है, ठीक है, ओके। इसकी लंबाई एक हज़ार चार सौ चालीस, एक हज़ार चार सौ चालीस किलोमीटर है। अगली है मरुबिंज नदी, जिसमें कि ये आपकी नदी मिलती है। एक्चुअली मरुबिंज नदी मर्रे नदी की एक प्रमुख सहायक नदी है। अब यहाँ पर एक छोटा सा पॉइंट जो आपको समझ में आएगा वो ये दिखाई देगा, ये मरुबिंज नदी है। अब थोड़ा सा पेशेंस रखना, देखो ये डार्लिंग नदी कहाँ जा रही है, सीधे जाके मिल रही है मर्रे नदी में। अब मरुबिंज नदी इसकी सहायक नदी है। मरुबिंज नदी जब इसमें मिलने वाली होती है, उसके जस्ट पहले का हिस्सा जो हमें बताया ना अपना, ये आपका जस्ट उसके पहले जाके यहां पर मिलती है। तो मरुबिंज नदी की सहायक नदी कौन सी है आपकी? लचनान नदी, ठीक है, लचनान नदी। अब लचनान नदी आपकी मरुबिंज में जाके मिल रही है, आपको दिखाई भी दे रहा होगा, ये ये मरुबिंज निकल रही है यहाँ से और यहाँ पर ये मिलने वाली है, लेकिन उसके पहले लचनान नदी उसमें मिल जाती है। मरुबिंज नदी लचनान नदी में मिल जाती है, तो ये लचना मरुबिंज नदी, सॉरी लचनान नदी मरुबिंज में मिलती है और मरुबिंज किसमें मिलती है? मर्रे नदी में। सो मर्रे नदी की प्रमुख सहायक नदी है, ऑस्ट्रेलिया की दूसरे सबसे लंबी नदी है ये। देखो इसकी लंबाई देख लो आप, एक हज़ार चार सौ पचासी किलोमीटर लंबी है ये। कोड कौन सा यूज करें बघेल जी? देखिए कोड तो आपको डी टी लाइव ही लगाना है, जब भी लगाना है, क्योंकि डी टी लाइव लगाने से आपको डिस्काउंट तो मिलेगा ही मिलेगा, साथ में जो मेरी एक्स्ट्रा फैसिलिटीज़ हैं जो मैं आपको देता हूं, जैसे कि मेंस आंसर राइटिंग लिखने का तरीका, कब स्ट्रेटजी बनानी है, और बहुत सारे हमारे जो अन्य मित्र हैं वो भी देंगे, ऐसा नहीं कि मैं अकेला दूंगा। और साथ में अनअकैडमी में कोई भी समस्या आए उसका समाधान करने की गारंटी मेरी है, ठीक है। अब आप टेंशन मत लेना, जब भी लगाना डी टी लाइव लगा दीजिएगा, खत्म। सब लोग बता ही रहे हैं कमेंट बॉक्स में डी टी लाइव लगाना है।
अगला है वाईकोटा नदी, वाईकोटो, वाईकाटो नदी, सॉरी वाईकोटा नहीं बोलते उसको, वाईकाटो नदी बोलते हैं, ठीक है। वाईकाटो नदी न्यूजीलैंड की सबसे बड़ी नदी है, ये न्यूजीलैंड की नदी है, ध्यान रखना, ठीक है। वाईकाटो नदी न्यूजीलैंड की सबसे बड़ी नदी है जो उत्तरी द्वीप से होकर, उत्तरी द्वीप से होकर 425 किलोमीटर, हालांकि न्यूजीलैंड वैसे भी सकरा एक देश है हमारा, ठीक है। तो न्यूजीलैंड की लंबी नदी, ज़्यादा लंबी नदी तो है ही नहीं यहाँ पर, और यह नदी न्यूजीलैंड देश की उत्तरी द्वीप यानी कि नॉर्थ आइलैंड में स्थित है, ठीक है। यहाँ पर कुछ फैक्ट नोट कर लीजिए जो कि आपके काम आ सकते हैं, जैसे कि इसकी उत्पत्ति ताउपो ज्वालामुखी क्षेत्र से हुई है। तो वाईकाटो ताउपो नदी से, वाईकाटो नदी जो है ये ताउपो ज्वालामुखी क्षेत्र से इसकी उद्गम हुआ है। और वहां पर माउंटेन का अगर नाम देखें तो रुआपेहू, कौन सा? रुआपेहू, नोट कर लीजिएगा, रुआपेहू, ठीक है। रुआपेहू नामक ज्वालामुखी के पूर्वी ढलानों में पिघलती बर्फ से ये ताउपेई झील वहां पहुंचती है। परफेक्ट है। न्यूजीलैंड को दक्षिण का ब्रिटेन भी कहते हैं, तो बिल्कुल यार यहाँ पर आज मुन्ना भैया छाए जाएंगे, मतलब नहीं मानेंगे वो। दक्षिण के ब्रिटेन के नाम से भी जाना जाता है। बहुत बढ़िया, शानदार। पंकज जी कहाँ हो, इतना लेट क्या बात है, आज कहाँ घूम रहे थे भैया, ऐसा क्या चल रहा है भैया? शाम को सात बजे MPGK प्लस जीके की क्लास चल रही है। चार दिन MPGK चलता है, दो दिन आपकी जीके क्लास रहती है। तो शाम को सात बजे क्लास मिस मत करिएगा। जी हाँ, मुर्रे नदी ऑस्ट्रेलिया की और वाइकोटी नदी, वाइकाटो नदी न्यूजीलैंड की। परफेक्ट है, बहुत बढ़िया, ठीक है। इसे वाइकोटो भी बोलते हैं। अब यहां से झील के उत्तर पूर्वी छोर में फिर से आगे निकलती हुई फिर ऑकलैंड शहर के पास जाके तस्मान सागर, कहां पर? तस्मान सागर। तो यहां पर एक झील के आगे देखो, झील के पास प्रवेश करती, झील बनाती हुई जाती है ये, ध्यान रखना, ठीक है। ये पूर्वोत्तरी छोर में एक झील भी है और इस झील के आगे जाके फिर ये तस्मान सागर में मिलती है। तो वाइकाटो नदी में, जी हाँ, वाइकाटो नदी तस्मान सागर में जाके विलय हो जाती है। परफेक्ट। ओ मुझे साइड होना है, मुझे साइड होना है, साइड होना है, हो जाता हूं मैं। ये लीजिए, दिखाई दे जाएगा फटाफट फटाफट फास्ट।
ठीक है, ओके डन। अब चलो, पोर्ट वाइकाटो नाम याद कर लो इसमें, पोर्ट वाइकाटो, पोर्ट वाइकाटो एक बंदरगाह है यहां पर तस्मान, जहां पर तस्मान में ये विलय होती है, तो पोर्ट वाइकाटो इसका नाम है। ठीक है, डन है। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। आज हम बहुत ही बेहतरीन चीज पढ़ने जा रहे हैं। आज क्या मालूम, आज हम बरमुडा ट्रायंगल के बारे में जानकारी लेंगे, इसलिए क्लास को पूरा देखिएगा। क्लूथा नदी न्यूजीलैंड देश की दूसरी लंबी नदी है, ये मात्र 322 किलोमीटर है। इतनी बड़ी नदियां तो हमारे मध्य प्रदेश में कई निकल जाती हैं, है कि नहीं। यह नदी वानका झील से शुरू होती है और प्रशांत महासागर के मुंह तक बहती हुई, ये देख लीजिए, ये लीजिए, कौन सी झील है, ये रहा वानका झील। ये वानका झील है, वानका झील से दक्षिण की तरफ बहती हुई ये जाके चली जाती है। बेहतरीन, ठीक है। सो इसको बोलते हैं क्लूथा रिवर। क्लूथा रिवर की कुछ एक्स्ट्रा नोट्स कर लीजिए, जैसे कि क्लूथा नदी का बेसिन आकार लगभग लगभग आठ हजार आठ सौ अस्सी वर्ग मील औसत प्रवाह है इसका। चलिए औसत प्रवाह तो काम नहीं आएगा, लेकिन क्लूथा नदी सुंदर दृश्यों और तेज पानी के लिए जाना जाता है। इसकी बहाव बहुत तेज है इसका, ठीक है, नेचुरल ब्यूटी और बहाव के लिए यह जानी जाती है। That's it. बहुत बढ़िया, शानदार सीमेंट के रंग, ज़्यादा नोट करनी करना उसमें, बस इतना ही काम का है। क्लूथा रिवर ज़्यादा नहीं समझ में नहीं, ज़्यादा नहीं पढ़नी है अपने को, ठीक है ना, ज़्यादा नहीं पढ़ना है, क्योंकि वैसे भी मैं इतना शॉर्ट नोट्स ही बनवा रहा हूँ मैं, ठीक है। जरूरी नहीं है अपने को ज़्यादा इंपॉर्टेंट जितनी चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि अब इंडियन ज्योग्राफी यानी कि भारत का भूगोल चालू होने जा रहा है। भारत का भूगोल बहुत जल्दी चालू होने जा रहा है, ठीक है, तो आप तैयार रहिएगा बिल्कुल आप लोग। वेलनगुई नदी न्यूजीलैंड की तीसरी सबसे लंबी नदी नदी है, ये 290 किलोमीटर उत्तरी द्वीप में स्थित माउंट टोंगरियो से शुरू होती है और तस्मान सागर में मिल जाती है। माउंट टोंगरियो, ठीक है, माउंट टोगारियो में यहाँ मिलती निकलती है और जाके ये यहाँ पर समाप्त हो जाती है, ठीक है, तस्मान सागर में जाके ये मिल जाती है, तस्मान सागर में जाके मिल जाती है। परफेक्ट है। गुड मॉर्निंग त्रिपाठी जी, नमो गुड मॉर्निंग पटेल साहब। चलिए बहुत बढ़िया, यहाँ पर ये 290 किलोमीटर इसकी लेंथ है, ठीक है।
2017 में नदी को एक कानूनी पहचान दी गई, जिसका अर्थ है कि उसके पास कानूनी व्यक्ति के अधिकार और दायित्व हैं। भैया भारत में किस नदी को कानूनी अधिकार प्राप्त हैं? भारत में किस नदी को कानूनी अधिकार प्राप्त हैं जिसको जीवित बोला गया है? पेपोंग झील पर बैठा हूं मुन्ना जी, सही है। मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है जब हेलीकॉप्टर ऊपर से गुजरता है तो? इसको एक कानूनी व्यक्ति के अधिकार दिए गए हैं। जी हाँ, वेन लुई नदी, जी हाँ, वेलन गुई नदी को कानूनी अधिकार दिए गए हैं, नोट कर लेना। ये 2017 में इसको दिए गए हैं अधिकार। जी हाँ, आस्था जी, नर्मदा नदी है या गंगा नदी? चलो इस पर हम जिक्र करेंगे, एक्चुअली पुराना क्वेश्चन हो गया, इसको देखना पड़ेगा। तायरी नदी, हाँ तो आ रहे हैं बच्चे, नर्मदा नर्मदा आ रहे हैं। तायरी नदी देश की चौथी, प्रिया राय जी के इनपुट ले लीजिए भैया, बहुत अच्छे इनपुट देते हैं वो। तायरी नदी देश की चौथी सबसे लंबी नदी है, जिसकी 288 किलोमीटर लंबी लंबाई है और दक्षिण पूर्वी में ओटागो क्षेत्र में स्थित है। नदी लांबा पर्वतमाला से निकलती है, उगती है मतलब निकलती है। चलो ये है कौन सी? लांबा पर्वतमाला से निकलती हुई ये इस प्रकार से टेढ़दार तायरी नदी, और ये तायरी रिवर इसमें जाके यहाँ मिल जाती है। ठीक है, तो देखो यहाँ पर एक चीज़ दिखाई दे रही होगी आपको, ये क्लूथा रिवर है। हाँ क्लूथा रिवर है, ये देखो ये क्लूथा रिवर है, ये तायरी नदी है, ये ओटेगो। अब यहाँ पर वेटाकी नदी भी यहाँ पर दिखाई दे रही है। नंदकिशोर काकरोदिया जी लिख के दे रहे हैं गंगा को 2017 में। क्या बात है पंकज जी। अच्छा आ, पंकज जी एक बात खुशखबरी ये है कि भैया जो इंडियन ज्योग्राफी रहेगा वो बाइलिंगुअल रहेगा, ध्यान रखना दोनों भाषाओं में रहेगा। इंडियन जो ज्योग्राफी चालू करूंगा मैं वो बाइलिंगुअल रहेगा, दोनों भाषाओं में रहेगा, ठीक है ना। जी हाँ, लांबा पर्वतमाला ये दिख रहा, पूरा दिख रहा है आपको, परफेक्ट है। चलिए यहाँ पर ये अपना काम हो गया, अब आगे बढ़ते हैं। नदी का उपयोग पन बिजली उत्पादन और बाढ़ के पानी की सिंचाई के लिए किया जाता है। नदी का अंतिम भाग लगभग लगभग 20 किलोमीटर। जी हाँ, एक नौगम्य क्या होता है वो यार, इसको English वर्ड में जो समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन बहुत ही, जी हाँ, बहुत ही, अब English वर्ड समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन बहुत ही आ, सकरा बताते हैं ये, ठीक है। तो चलो इसको अपन डिस्कस करते हैं। अब आते हैं उस भयावह पॉइंट पर जिसको बोलते हैं बरमुंडा ट्रायंगल। बरमुंडा ट्रायंगल पर चलेंगे हम। यार टोन्स वाटरफॉल बता तो चुका हूं मैं कितनी बार, भैया बताओ ककरोजिया जी, दस बार कम से कम बता चुका हूं मैं टोन्स वाटरफॉल। बच्चे क्यों पहुंचते हैं टोन्स में, गड़बड़ी कहां पर आ रही है? टोन्स वाटरफॉल की गड़बड़ी आ कहां पर रही है, क्या दिक्कत आ रही है? बच्चे रोज तीन चार दिन में पूछने लगते हैं। टोन्स वाटरफॉल रीवा के पास में, पंकज जी आप बता दीजिए हमारे यहाँ टोन्स वाटरफॉल कहाँ है? शहडोल, रीवा, सतना, सिरमौर, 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 सिरमौर का जिला बताओ, सिरमौर का जिला बताइए, ठीक है। शहडोल, रीवा, सतना, कटनी। तो ये बता तो चुका हूँ मैं कितनी बार यार, बच्चे गलतियाँ क्यों कर रहे हैं, क्या दिक्कत आ रही है? हम्म प्रॉब्लम कहाँ पर आ रही है? चलिए हो गया ना, हो गया, कंफर्म हो गया। मुन्ना भैया बाकी लोग सबने तो बता ही दिया है। चलो भैया बरमुंडा ट्रायंगल की तरफ चलते हैं। तो अभी तो ये मेरे सर पे बैठ गया है, इसको मैं हटूंगा मैं यहाँ से, क्योंकि हटना ज़रूरी है। जी हाँ, ये हटते नहीं, चलो थोड़ा सा नीचे हो जाता हूँ तो दिखाई दे जाएगा आपको। बरमुंडा ट्रायंगल के बारे में ऐसा कहा जाता है कि यहाँ पर जो भी वस्तु, बड़ी वस्तु या कोई भी चीज़ जाती है वो जाके इसके अंदर छुप जाती है। तो चलो भैया स्टार्ट करते हैं बरमुंडा ट्रायंगल की कहानी। बरमुंडा ट्रायंगल जिसे शैतान का त्रिभुज या त्रिभुज का शैतान कहा जाता है, शैतान का त्रिभुज, डेविल्स ट्रायंगल कहा जाता है। अभी ट्रायंगल नाम क्यों पड़ा ये पर हम आज डिस्कस करेंगे। या तूफानी एली के नाम से भी इसे जाना जाता है। उत्तरी अटलांटिक महासागर के पश्चिम हिस्से में एक कम परिभाषित यानी कि छोटा सा क्षेत्र है जहां रहस्यमय परिस्थितियों में कई विमान जहाज गायब हो गए। जी हाँ, बरमुंडा ट्रायंगल के फैक्ट्स भी जरूरत पड़ेगी। प्रिया जी, मुन्ना भैया, पंकज जी, दे जाना इनपुट आप लोग, ठीक है, क्योंकि क्लास का टाइम होने जा रहा है। बरमुंडा ट्रायंगल की बात करें तो देखो, यह है फ्लोरिडा, अमेरिका का हिस्सा फ्लोरिडा, दिख रहा है फ्लोरिडा। ये बरमुंडा एक द्वीप है, ठीक है, और प्यूर्टो रिको, प्यूर्टो रिको ये भी एक कैरेबियन हिस्सा का एक अपने न्यूजीलैंड, जहाँ पर क्या था अपना, याद है कल हमने पढ़ाया था आपको वेस्ट इंडीज, तो वेस्ट इंडीज कैरेबियन सी के बाद वेस्ट इंडीज में एक स्थान है प्यूर्टो रिको, ठीक है। अब ये प्यूर्टो रिको, बरमुंडा और फ्लोरिडा को अगर मिलाया जाए सीधी लाइनों से तो इसके बीच का जो हिस्सा बनता है इसको बोलते हैं बरमुंडा ट्रायंगल। समुद्र मंथन करवाएंगे हम, चिंता ना करो, ठीक है, ओके। अरे नदी भी टॉन्स ही है, क्या हो गया? हमारी नदियां देख लो एक बार, आप नदियां देख लो। चलो अगर जिसको ज्योग्राफी एमपी की पढ़नी है, MP geography by Dinesh Thakur search करो, चार चार घंटे के दो वीडियो मिलेंगे आपको, साढ़े तीन घंटे के आसपास के दो वीडियो हैं, पार्ट वन पार्ट टू, दोनों देख लो आप। MP geography by Dinesh Thakur, नदी, नाले, पहाड़, पर्वत और भूखंड और मिट्टियाँ, सब समझ में आ जाएगा आपको, चिंता ना करें। अब देखो भैया, त्रिकोणीय क्षेत्र है जो मियामी, बरमुंडा और प्यूर्टो रिको, तो फ्लोरिडा के पास में यहाँ पर एक मियामी जगह है, ठीक है, मियामी। तो मियामी, बरमुंडा और प्यूर्टो रिको से घिरा हुआ एक आधिकारिक तौर पर बरमुंडा ट्रायंगल है, जिससे किसी क्षेत्र का अस्तित्व नहीं है। ये ब्लैंक रेंज मानी जाती है और कहा जाता है कि यहाँ पर पाँच लाख स्क्वायर किलोमीटर इसका एरिया है। पार करने पर पचहत्तर प्लेन और सैकड़ों जहाज यहाँ पर गायब हो चुके हैं। बिल्कुल सही है, लगभग लगभग पाँच लाख स्क्वायर किलोमीटर का इसका एरिया है, तो ये आप याद रख लीजिएगा, ठीक है। चलिए अब एक और फैक्ट है, नाम सुना है इनका? फोटो देख के नाम बताओ। ललित जी रिप्लाई देता हूं, लेकिन क्लास के बीच में प्लीज ना करें, नहीं तो दिक्कत आ जाती है कभी कभी बीच में। कोलंबस चौदह सौ बानवे में कोलंबस ने एशिया के एक वैकल्पिक मार्ग खोजने की उम्मीद की थी, इसकी बजाय एशिया और अमेरिका की खोज कर ली उनने। इन्होंने, कोलंबस ने एशिया के लिए वैकल्पिक मार्ग की जगह पर अमेरिका की खोज कर ली, तो अमेरिका गए थे ये खोजते हुए। उनकी यात्रा ने उन्हें सीधे बरमुंडा त्रिभुज से मिलवाया, लेकिन बरमुंडा ट्रायंगल कोलंबस के जहाज को गायब नहीं कर पाया। एक यही एक ऐसी रहस्यमय घटना है कि बरमुंडा ट्रायंगल की जो खोज तो ये कर पाई इन्होंने, लेकिन इनका जहाज वहां से गायब नहीं हो पाया, पता नहीं जो भी था, बट कोलंबस की वजह से। जी हाँ, Bermuda Triangle is like a worm hole A portal which transfer people from earth to another. अरे भगवान पंकज जी क्यों मजे ले रहे हो यार। <laughs> अब यार ये फैक्ट थोड़ी चाहिए था तुम्हें यार, मजे मत लो प्लीज, ठीक है, बहुत बढ़िया। मियामी, बरमुंडा, पोर्टोरिको ट्रायंगल है, जी हाँ। अब इसके पीछे वैज्ञानिक कई तर्क देते हैं, कहते ये हैं यहाँ पर इतना ज़्यादा कम दबाव का क्षेत्र है कि यहाँ पर बाहर से आने वाली जितनी भी एयर प्रेशर है, हाई प्रेशर है, वो अंदर की तरफ घुस जाता है, तो इसलिए यहाँ पर हर चीज़ खींच ली जाती है। अब ये यहाँ पर लो, कम दबाव का क्षेत्र बताया जाता है, ठीक है, इस पर हम बात करेंगे। हाँ वही बोल रहा हूँ, ये ये फैक्ट नहीं था, वही मैंने बोल दिया, वही पंकज जी का फैक्ट नहीं था, ऐसा मत करो पंकज जी, नहीं दिक्कत हो जाएगी, बच्चे फिर अपने ऊपर विश्वास करना बंद कर देते हैं ना। तो अपन केवल कुछ चुनिंदा लोगों से ही फैक्ट करवाते हैं, सबसे फैक्ट नहीं लेते हैं, आपको मालूम होना चाहिए। पूरी दुनिया का अकेले चक्कर लगाने वाले व्यक्ति योहुशु स्लोक्यूम 1909 में, ध्यान रखना एक अच्छा फैक्ट है, मार्था के वायनाड से दक्षिण अमेरिका तक की यात्रा के दौरान ये गायब हो गए थे। ये पूरी दुनिया का अकेला चक्कर लगाया था इन्होंने। तो ये मार्था वायनाड ये वही जगह है, दक्षिण अमेरिका की यात्रा के दौरान ये क्या हो गए थे, गायब हो गए थे। नाम था इनको याहुशी क्लोम 1909 में। Sir senior agriculture development officer के लिए एमएससी कंप्लीट नहीं हो पाई है क्या, प्लीज़ सजेशन दें। यार ललित जी, अब आपको पता है यार कि इसके लिए अपन साढ़े बारह बजे लेक्चर लेते हैं, ठीक है, या फिर क्लास के लास्ट में बंद कर सकते हैं क्योंकि क्लास डिस्टर्ब हो जाती है। फिर भी मैं आपको बता दूं कि अगर आप इस साल फाइनल ईयर में थे तो आप फॉर्म भर सकते हैं, अगर इस साल आप फाइनल ईयर में थे तो आप फॉर्म भर सकते हैं, ठीक, इस साल होंगे तो मतलब ये रिजल्ट नहीं आया हो तब भर सकते हैं आप। अब वास्तव में उनके साथ क्या हुआ ये कोई बता नहीं पाता है, लेकिन बाद में इसे बरमुंडा ट्रायंगल को जिम्मेदार ठहराया गया था। और कुछ विद्वानों का दावा है कि विलियम शेक्सपियर का द प्ले टेम्पेस्ट वास्तव में बरमुंडा ट्रायंगल के सिरपेक पर आधारित थी। तो जा द टेम्पेस्ट एक प्ले जो बनाया था विलियम शेक्सपियर ने, बहुत पुराना है, तो ऐसा कहा जाता है कि द टेम्पेस्ट, क्वेश्चन आ सकता है द टेम्पेस्ट किस पर आधारित था, तो ये सिरपेक, बरमुंडा ट्रायंगल के सिरपेक पर आधारित था। बरमुंडा ट्रायंगल के कुछ रोचक तथ्य दिख लो फटाफट फटाफट। 4 दिसंबर 1872 को मैरी सिलिस्ती नामक एक व्यापारिक समुद्री जहाज बरमुंडा ट्रायंगल की चपेट में आ गया था।
इस जहाज में मौजूद किसी भी यात्री का अब तक पता नहीं चल पाया है। 1881 में एलिन ऑस्टिन नामक जहाज भी यहां गायब हो गया था 1881 में, ठीक है, 1881 में एलिन, जी हाँ। जहाज को गायब होने का क्या कारण था, इस पर कई शोध हुए। बरमुडा ट्रायंगल के बारे में एक बहुत ही बड़ी अफवाह यह भी है कि यहाँ एलियंस है जो जहाज़ों को पानी में खींचते हैं, जबकि ये अफवाह ही है। एलियंस अगर वहाँ होते तो एलियंस बस वहीं क्यों रहते यार, कहीं और भी तो आ जाते ना। तो एलियंस बोल तो दिए लोगों ने, अफवाह है, लेकिन एलियंस होते ना तो केवल वहीं क्यों रहते, वो तो कहीं और भी आते ना, उस जगह पर ही क्यों रहते, इसका जवाब नहीं ढूंढ पाए लोग। ओके ललित जी, कोशिश करूंगा कि आपकी क्वेश्चन का जवाब आज साढ़े बारह बजे दे पाऊँ। एक शोध के अनुसार बरमुडा ट्रायंगल के पास घना कोहरा है जिसकी वजह से जहाज वहां खो जाते हैं। अब ये भी देखो, जो खो कह जाते हैं, घना घना कोहरा है तो कहीं तो निकलते, वो गायब हो जाते हैं, समाप्त हो जाते हैं, तो जैसा बोलते हैं टकरा जाते हैं, कुछ खत्म हो जाते हैं, लेकिन वहां की शोध जो है ना प्रॉपर अभी नहीं हो पाई है, ठीक है। इसके बाद एक थ्योरी के मुताबिक यहाँ चुंबकीय प्रभाव है, कहते हैं यहाँ पर मैग्नेटिक, ठीक है, मैग्नेटिक वेव्स हैं, इसलिए दुर्घटना यहाँ पर आम बात है। चुंबकीय प्रभाव की वजह से यहाँ इलेक्ट्रॉनिक उपकरण भी कार्य नहीं करते। यहाँ पर जैसे कुछ इलेक्ट्रॉनिक उपकरण ले जाओ तो गैजेट्स काम करना बंद कर देते हैं। तो एक थ्योरी के मुताबिक यहाँ पर चुंबकीय प्रभाव है। तो देखो, चुंबकीय प्रभाव और कम दबाव का क्षेत्र, कम दबाव का क्षेत्र, ये दो बड़े मेजर फैक्टर हैं जो बरमुडा ट्रायंगल को घातक बनाते हैं, ठीक है। तो बरमुडा ट्रायंगल में एक और बात है, हाँ, समुद्री क्षेत्र यातायात बहुत ज़्यादा है, यह दुनिया के व्यस्तम समुद्री माध्यमों में यातायात में आता है। तो बरमुडा के ट्रायंगल के आसपास से लोग निकलते हैं, उसका एक दायरा तय कर दिया गया है। नेवी के पांच हवाई जहाज 5 दिसंबर 1945 को बरमुडा ट्रायंगल से गायब भी हो गए थे, ठीक है। तो बरमुडा ट्रायंगल में ये गायब हो जाते हैं। अब कैसे गायब होते हैं, इसके पीछे बहुत ही बड़ी कहानियां हैं जो आपको बार बार बताई जा रही हैं। दो ग्रेविटी तो बोल ही रहे हैं ये लोग, तो ग्रेविटी को ही चुंबकीय प्रभाव बोला गया है। सो ग्रेविटी ज़्यादा है, लेकिन इसका एग्जैक्ट थ्योरी तो कोई दे नहीं पा रहा ना, दिक्कत ये है। तो कभी ग्रेविटी, कभी कुछ, कभी कुछ। अच्छा भैया, ये तो आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा, पीछे नीचे यहाँ पे लिखा हुआ है सन उन्नीस सौ सैंतालीस। तो ये थर्ड पॉइंट जो है ना, सन उन्नीस सौ सैंतालीस में सेना का सुपर फोर्ट जहाज बरमुंडा ट्रायंगल में क्या हो गया था, घुसते ही गायब हो गया था, जिसका आज तक कुछ पता नहीं चला। तो 1947 में भी ऐसा हुआ है।
ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप को लैंड ऑफ फाइव डेजर्ट भी कहा जाता है। बहुत बढ़िया प्रिया राय जी, बहुत बढ़िया, शानदार, लैंड ऑफ फाइव डेजर्ट कहा जाता है। उन्नीस सौ सैंतालीस में सुपर फोर्ट जहाज बरमुंडा ट्रायंगल में घुसते ही गायब हो गया। 27 मई 2017 को प्राइवेट जहाज बरमुंडा ट्रायंगल में 24,000 फीट की ऊंचाई पर उड़ान भर रहा था। कितना? 24,000 फीट की ऊंचाई पर उड़ान भर रहा था। अचानक वह गायब हो गया और आज तक नहीं मिला है। 24,000 फीट से भी गायब हो गया, तो अब इतना कितना चुंबकीय प्रभाव था। 2018 लेटेस्ट लास्ट के लास्ट ईयर जहाज बरमुडा ट्रायंगल के क्षेत्र में आते ही गायब हो गया, जिसमें 44 लोग थे, वो अभी तक नहीं मिले हैं। कुछ लोग होशियारी में चेक करते रहते हैं कि क्या सच में ऐसा कुछ है। बरमुडा ट्रायंगल में 500 साल में लगभग 2000 से ज़्यादा जहाज और 75 से ज़्यादा एयरक्राफ्ट गायब हो चुके हैं। 2000 से ज़्यादा, ध्यान रखिएगा, 500 साल का पुराना इतिहास है जिसमें 500 से ज़्यादा जहाज गायब हो चुके हैं। तो आप समझ जाओ कि कितना खतरनाक ये पॉइंट है। बरमुडा ट्रायंगल में हर साल लगभग लगभग 4 प्लेन और 20 जहाज गायब हो जाते हैं। लोग कोशिश, कई लोग देखो यार, हमारे यहाँ तो लोग तैरने जाते हैं झीलों में तो लुढ़क जाते हैं जानबूझ के, क्योंकि होशियारी में होशियारी में। अब कुछ लोग बोले अरे ये तो गलत बात है यार, अरे ऐसा थोड़ी होता है, अरे ऐसा थोड़ी होता है, तो पहुँच जाते हैं वहाँ पर और फिर वो गायब हो जाते हैं। तो ऐसे कुछ लोग हैं। कुछ कुछ जहाज ही गायब होते हैं कि जाते ही गायब हो जाते हैं, कुछ कुछ जहाज ही गायब होते हैं कि सभी जाते। देखो अब वहाँ से निकलना तो लगभग लोगों ने बंद कर दिया है, क्योंकि इतना ज़्यादा अफवाह फैल चुकी, वहाँ नहीं जाते हैं। तो वहाँ जो जाता है वो गायब ही हो जाता है, ठीक है। तो वहाँ पर यातायात जनरली कम ही हो गया अब तो, तो लोग जाते नहीं हैं ऐसा, वहाँ पर रेगुलरली नहीं जाते हैं, है ना। ऐसा नहीं है कि रेगुलर जाते हैं और बीच में गायब हो जाते हैं। वो तो क्या, कुछ लोग होशियारी में खोज के लिए, शोध के लिए जाते हैं तो वो गायब हो जाते हैं, ठीक है ना। वहाँ आम रास्ता, ये आम रास्ता नहीं है। <laughs> अच्छा पंकज जी बोल रहे हैं जो रिसर्च करता है वो भी गायब हो जाता है। तो देखो यही तो दिक्कत हो रही है कि वही तो पता नहीं चल रहा है, जो भी वहां जाता है वो गायब हो जाता है। तो जाते लोग कम है ना आजकल, 900 लोग मर चुके हैं अब तक और 55 से 60 लोग घायल की अवस्था में बचकर बाहर आए हैं। बस वो यही बताते हैं कि भैया वहाँ पर ऐसा हुआ वैसा हुआ, जो कि हम बता रहे हैं आपको, ऐसा हुआ वैसा हुआ होता रहता है, ठीक है। बरमुडा ट्रायंगल पर बनने वाले फोर समुद्र की पानी से टकराता है, जिससे सुनामी से ज़्यादा ऊंची लहरें होती हैं और ये आपस में टकरा जाती हैं और ज़्यादा एनर्जी पैदा करती हैं। मुन्ना भैया भी चलो ठीक है, चलो ये भी ठीक है, चलो ये भी ठीक है, है कि नहीं? क्यों मुन्ना भैया? चलो ये भी ठीक है, तो अब ठीक है।
इसका क्षेत्रफल पाँच से जगह पर सात लाख वर्ग किलोमीटर कर दिया गया है। थोड़ा ट्रायंगल का एरिया बढ़ गया है, सात लाख वर्ग किलोमीटर हो गया है, तो पचास पाँच लाख भी ठीक है, चलो ये भी ठीक है, क्यों मुन्ना भैया, ठीक है ना। तो भैया कैसा लगा बरमुडा ट्रायंगल घूमना? कभी हम इसका एक एनिमेटेड वीडियो भी बनाऊंगा मैं, कोशिश जारी है कि आपको और इंटरेस्टिंग तरीके से पढ़ा पाऊँ। प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर कीजिएगा, लोगों तक पहुंचाइएगा। और ज्योग्राफी, भारत का भूगोल बहुत जल्दी चालू करने वाला हूं, क्योंकि मैंने पूरा विश्व के मानचित्र पढ़ा दिए हैं। I think so जो बच्चे लेट जुड़े हैं वो पुराने वीडियो को देख लीजिए एक बार, प्लेलिस्ट में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पूरी प्लेलिस्ट दी गई है, उस प्लेलिस्ट को खत्म कीजिएगा, मजा आएगा। हम आपको पढ़ेंगे। और अनअकैडमी पर चलिए भैया, हवेली पर क्लास है अभी थोड़ी देर बाद। अनअकैडमी की लर्निंग ऐप इंस्टॉल कर लीजिए, गोल चूज कर लीजिए MPPSC एंड vyapam. जैसे ही गोल चूज करेंगे, गोल चूज करेंगे, टेट वाले बच्चे जो हैं वो टेट वाले बच्चे ये वाला गोल चूज करेंगे, ठीक है ना, सबके अलग अलग गोल हैं। यूट्यूब पर मेरी पुरानी क्लासेस देखने के लिए आपके सामने दिखाई दे रहा होगा, इतने सारे लाइन से आप सर्च कर सकते हैं। प्रिया जी का कमेंट लेते जाना भैया, है ना, बहुत अच्छे अच्छे आपको इनपुट दे रही हैं। बट पेमेंट करते समय लोग बच्चे बोलते हैं डीटी लाइव क्यों लगाएं, तो डीटी लाइव लगाने के पीछे रीज़न ये है बच्चों कि डिस्काउंट तो मिलेगा ही मिलेगा, आपको एक्स्ट्रा नॉलेज भी मिलेगा, आपको कुछ गाइडेंस मिलेगा, आपको मेरी मेंटरशिप मिलेगी। तो ये डीटी लाइव कोड लगा के एम्प्लाई पेमेंट कीजिएगा। और हाँ, आपको वर्चस्व पत्रिका भी मिलेगी। और अनअकैडमी में कोई भी समस्या आए मैं जिम्मेदार हूँ, मैं आपको पूरा क्लियर करवाऊंगा। अगर कोई नेट बंद हो जाए, आपकी वीडियो बंद हो जाए, कोई समस्या आ जाए तो मैं आपको बताऊंगा। तो डीटी लाइव कोड लगाइएगा और आगे बढ़िएगा, ठीक है। Thank you very much, जय हिंद, जय भारत। चलिए मिलते हैं पाँच मिनट के बाद हवेली पर। हवेली पर आप मुझे फॉलो कर लीजिएगा भैया, क्या dinesh thakur नाम से मुझे फॉलो कर लेना, ठीक है, सर्च करके, तो मैं वहां पर मिल जाऊंगा हवेली पर क्लास में। तो चलिए भैया, जय हिंद, जय भारत। प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा, प्लीज़ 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 शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you very much, जय हिंद, जय भारत।